Welcome back to my YouTube channel. और अगर आप COMMERCE या मैनेजमेंट के स्टूडेंट हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आज के सेशन में आपके साथ डिस्कस करूँगा कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं, कौन-कौन से चैलेंजेस हैं जो कि फाइनेंशियल मैनेजर को फेस करने पड़ते हैं। तो अगर हम पहले चैलेंज की बात करें कि इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, तो हमारी इकोनॉमिक है, इकोनॉमी है वो फिक्स नहीं है, वो रैंडमली इसमें चेंज आते रहते हैं और उन चेंजेस का हमें भी नहीं पता होता कि ये चेंज आ सकता है। वो सडन चेंज आ जाते हैं, उनकी वजह से कहीं ना कहीं हमारा जो फाइनेंशियल मैनेजर है उससे उसकी पॉलिसीज़ को बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसके अंदर बेसिकली कौन-कौन से रिस्क होते हैं, कौन-कौन सी अनसर्टेनिटीज़ हैं, लाइक आपका करेंसी फ्लक्चुएशंस, कि करेंसी आपके पास अवेलेबल है फॉरेन एक्सचेंज या नहीं है, किसी करेंसी का एक्सचेंज रेट बहुत ज़्यादा हो गया है, किसी का कम हो गया है। इंटरेस्ट रेट चेंज, आपने हो सकता है बैंक से लोन ले रखा था, उसके एकदम से उन्होंने इंटरेस्ट रेट चेंज कर दिए हैं। अब कोई ग्लोबल ट्रेड टेंशन आ गई है, मतलब कह सकते हैं कोई इंटरनेशनल लेवल पर कोई वॉर स्टार्ट हो गई है, लाइक आपका इस टाइम पे रशिया और यूक्रेन की वॉर है। तो ये सभी चीज़ें क्या होती है, हमारी इकोनॉमी को कह सकते हैं एक अनसर्टेनिटी उसके अंदर क्रिएट कर देती है। तो आपने जो प्लानिंग पहले कर रखी थी, कहीं ना कहीं अब वो प्लानिंग आपकी यहाँ पर काम नहीं करती। तो हमारे यहाँ पर फाइनेंशियल मैनेजर्स को देखना होता है कि अब किस तरह जो भी उनके सामने चैलेंजेस आए हैं, जो अनसर्टेनिटीज आई हैं, लाइक आपका कोविड आ गया था, तो उससे पहले उन्होंने कभी ये नहीं सोचा होगा कि हम कोविड के हिसाब से अपनी पॉलिसीज़ बनाएँगे। अब एकदम से कोविड आ गया तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था, बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई थी हमारे फाइनेंशियल मैनेजर्स के सामने। अब उन्होंने देखा कि किस तरह इसको टैकल किया जा सके, किस तरह इसको सॉल्व आउट किया जा सके। तो सबसे पहला चैलेंज क्या है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो अनसर्टेन है, अनसर्टेनिटी है उसके अंदर, कोई भी उसके अंदर रैंडम चेंज आ जाते हैं। दूसरा होता है रेगुलेटरी कंप्लायंसेस। अब रेगुलेटरी कंप्लायंसेस का मतलब क्या है कि जब कोई भी हमारी हमें इन्वेस्टमेंट करना हो, हमें टैक्स फिल करना हो, अपने अकाउंट्स को मेंटेन करना हो, तो हमें बहुत सारे रूल्स, रेगुलेशंस, लॉज को फॉलो करना पड़ता है। अगर आप किसी लॉ को फॉलो करना भूल गए और आपने अपनी रिकॉर्ड प्रिपेयर कर दी, तो कहीं ना कहीं वो सीनियर मैनेजमेंट के थ्रू या बाहर की आपकी जो भी कह सकते हैं अथॉरिटीज़ हैं, आपको जो ऑडिट करते हैं, वो आपको रिजेक्ट कर देंगे, आपके ऊपर हो सकता है वो फाइन भी इम्पोज कर दें। और अगर आपके पास कोई फाइन इम्पोज होता है तो कहीं ना कहीं उससे आपकी जो रेपुटेशन है मार्केट में वो डैमेज हो जाती है। तो ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है, प्रॉब्लम है कि उनको ध्यान रखना होता है कि उनके पास जितने भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उन सभी के हिसाब से ही वो अपनी रिपोर्टिंग करें, अपने टैक्सेशंस को मेंटेन करें और अपनी इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज़ को पूरा करें। अगर इनमें किसी के अंदर भी कोई कमी रह गई, किसी को भूल गए, तो कहीं ना कहीं उसकी वजह से उन्हें एक हैवी पेनल्टी पे करनी पड़ेगी, जो कि उनकी रेपुटेशन के लिए अच्छी नहीं है।
नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल चेंज। अब जिससे टाइम इंक्रीज हो रहा है, टाइम आगे बढ़ रहा है, डेली कोई ना कोई नई टेक्निक्स आने लग रही हैं। अब हो सकता है किसी फाइनेंस मैनेजर ने 2000 के अंदर कोई फर्म ज्वाइन करी, अब 2005 के अंदर कोई नया रूल्स रेगुलेशंस आ गया रिगार्डिंग टू आपके कॉस्ट के, रिगार्डिंग टू आपके मेंटेनेंस के, रिगार्डिंग टू आपके कि आपको किस तरह मेंटेन करनी है अपनी बुक्स, आपको डेप्रिसिएशन किस तरह कैलकुलेट करना है, आपको अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कैसे तैयार करनी है। तो डेली यहाँ पर कुछ ना कुछ चेंज आते रहते हैं और जो आपके डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं आपके FINANCIAL MANAGEMENT पर। तुम्हारा जो भी फाइनेंस मैनेजर होता है उसको उन सभी टेक्नोलॉजीज का, सिस्टम्स का प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए जिसके थ्रू कि अपनी एफिशिएंसी को वो इम्प्रूव कर सके, अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सके कंपनी की, ऑर्गेनाइजेशन की। अब ऑर्गेनाइजेशन की कॉस्ट को तभी रिड्यूस कर पाएगा जब वो जितनी भी टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उन सभी के इम्पैक्ट से अवेयर हो, उन सभी को यूज़ करना समझ आता हो उसको, और या उन सबसे वो कह सकते हैं नोन हो। तो जितनी भी टेक्नोलॉजीज है उन सभी के बारे में उसको जानना ज़रूरी होता है। ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि डेली कुछ ना कुछ नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं। अब ये तो ज़रूरी नहीं कि जितने फाइनेंस मैनेजर हैं वो हर तरीके की टेक्नोलॉजीज को जानते हों, हर किसी से अवेयर हों। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि टेक्नोलॉजीज को लाया क्यों जाता है जिसके थ्रू की एफिशिएंसी को इम्प्रूव किया जा सके, कॉस्ट को रिड्यूस किया जा सके और अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को एनहेंस कर सके। बट अगर किसी फाइनेंस मैनेजर को नॉलेज ही नहीं है नई टेक्नोलॉजी की तो इन वर्क्स को नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट आपका talent management. So financial manager must ensure that they have a team of qualified professionals. क्योंकि आपका जो फाइनेंशियल मैनेजर होता है वो ये नहीं कि सारे काम खुद करता है, वो एक टीम को क्रिएट करता है अपने लिए जो उसके बिहाफ पर उसके सारे वर्क्स को कंप्लीट करे। अब किसी को उसने साइन करता है कि कोई बैलेंस शीट प्रिपेयर कर रहा है, कोई कैश फ्लो बना रहा है, कोई रेशियोज को एनालाइज कर रहा है, मतलब एक कंप्लीट टीम होती है उसके पास। और टीम कैसे बनाते हैं वो, वो देखते हैं कि उन पर्सन्स के पास राइट स्किल्स है या नहीं है। अगर राइट स्किल्स हैं, वो एक्सपर्ट है उस चीज़ के अंदर, तो उनको सेलेक्ट किया जाता है उस टीम के अंदर। तो इनका सिलेक्शन करना भी बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं चैलेंजिंग वर्क होता है एक फाइनेंशियल मैनेजर के लिए। अब नेक्स्ट आपका कैश फ्लो मैनेजमेंट। अब कैश फ्लो होता क्या है? कैश फ्लो दो तरीके का होता है, इनफ्लो या आउटफ्लो। अगर हम इनफ्लो बोलते हैं तो बिजनेस के अंदर प्रॉफिट के थ्रू या किसी भी मेथड से पैसा आने लग रहा है, मतलब इनकमिंग हो रही है पैसे की। और अगर हम बोलते हैं कैश आउटफ्लो है, मतलब कंपनी से पैसा बाहर की तरफ जा रहा है, मतलब आउटगोइंग। अब किसी भी तरीके से जा सकता है, हो सकता है आपने इन्वेस्टमेंट करी हो कहीं पर, आपने कोई इंटरेस्ट पे करा है, आपको लॉस हुआ है, मतलब कोई भी काम हो सकता है यहाँ पर। तो फाइनेंशियल मैनेजर को देखना होता है कि किस तरह मैनेज करे कंपनी की कैश इनफ्लो को, कैश आउटफ्लो। अब देखिए, अगर मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ कंपनी के अंदर आए तो मैं हंड्रेड की इन्वेस्टमेंट करूंगा ना। अगर इस कंडीशन मैंने एक सौ दस की इन्वेस्टमेंट कर दी तो कहीं ना कहीं मैं लॉस में चला जाऊंगा। जो दस रुपये एक्स्ट्रा है मैं इनको दे नहीं पाऊँगा और इसकी वजह से कहीं ना कहीं मेरी रेपुटेशन ख़राब होएगी। और इन केस अगर मैं हंड्रेड रुपीज़ मैंने अर्न करे और मैं सिर्फ एट्टी रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो कहीं ना कहीं मेरे पास जो ट्वेंटी रुपीज़ आइडियल पड़े हैं वो वेस्ट है मेरे लिए, मैं उनका प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर उनको देखना होता है कि किस तरह इनफ्लो और आउटफ्लो के अंदर एक कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करें जिसके थ्रू कि अपने प्रॉपर उसका यूटिलाइजेशन कर सकें, चाहे वो हमारा कैश इनफ्लो हो चाहे कैश आउटफ्लो हो। उनके पास प्रॉपर सफिशिएंट फंड्स होना चाहिए जिसके थ्रू कि वो अपनी जितनी भी रिक्वायरमेंट है पैसों की, फंड्स की, उसको तुरंत पूरा कर सके। तो ये सारा काम किसका होता है? हमारा फाइनेंस मैनेजर का। बहुत बड़ा ये कह सकते हैं एक प्रॉब्लम भी आती कई बार कि उन्हें देखना होता है कि अगर उनके पास इनफ्लो कम है तो किस तरह उस इनफ्लो को एक्सटेंड किया जा सके और आउटफ्लो ज़्यादा है तो किस तरह उस आउटफ्लो को कम किया जा सके। तो यहाँ पर कह सकते हैं एक टेक्निकल नॉलेज की, एक स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है हमारे फाइनेंस मैनेजर्स को। नेक्स्ट आपका कैपिटल बजटिंग। कैपिटल बजटिंग मैंने आपको बताया ये पहले कि कैपिटल बजटिंग होता क्या है कि आपके पास टोटल जितना फाइनेंस, जितने फंड्स अवेलेबल हैं, उन टोटल फंड्स का एलोकेशन करना होता है कि आप कितने को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में फंड कर रहे हो, कितने का आप शॉर्ट टर्म में यूज़ कर रहे हो, किस किस डिपार्टमेंट में एलोकेट कर रहे हो, आप फैसिलिटी के लिए एलोकेट कर रहे हो, इक्विपमेंट्स के लिए या टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन के लिए, डेली वर्क के लिए। मतलब हर कंपनी के पास, हर ऑर्गेनाइजेशन के पास फंड्स तो अवेलेबल लिमिटेड ही है ना, ये नहीं कि किसी बात अनलिमिटेड फंड्स है। लिमिटेड फंड्स के अंदर अपनी अनलिमिटेड डिजायर्स को, रिक्वायरमेंट को इस तरह कंप्लीट करना जिसके थ्रू कि हम अपनी फर्म्स के, ऑर्गेनाइजेशंस के गोल्स को, ऑब्जेक्टिव्स को ईजिली अचीव कर सकें और अपने उन फंड्स को प्रॉपर यूटिलाइज कर सकें। तो ये भी काम किसका होता है? हमारा फाइनेंस मैनेजर का। अब नेक्स्ट आपका फाइनेंशियल एनालिसिस। अब फाइनेंशियल एनालिसिस होता है क्या? फाइनेंशियल बेसिकली इसके अंदर आपकी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स आती हैं, फाइनेंशियल जो भी आपकी बुक्स होती हैं वो सब आती हैं। उनको एनालाइज क्या क्यों जाता है? देखो, क्योंकि अगर आपको फ्यूचर के डिसीजंस लेने हैं तो कहीं ना कहीं उनका एक आपको एक ट्रेंड प्रीवियस डेटा से ही मिलेगा। आप पहले के रिकॉर्ड्स को देखकर ही पता कर सकते हो कि कौन सा सेगमेंट आपके लिए प्रॉफिटेबल है, कौन सा सेगमेंट आपको प्रॉफिट दे रहा है, कौन सा सेगमेंट आपके लिए लॉस दे रहा है, या किस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर कर आप हाईएस्ट प्रॉफिट अर्न कर रहे हो, शॉर्ट टर्म में करो या लॉन्ग टर्म में करो, क्या मेथड अडॉप्ट करना चाहिए हमें, कह सकते हैं आपका डेप्रिसिएशन लगाने का जिसके थ्रू कि हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो सके, कितना हमें इंटरेस्ट देना चाहिए उनके अपने डिविडेंड होल्डर्स को, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को कितना प्रॉफिट देना चाहिए। मतलब ये बहुत सारे वर्क होते हैं जो कि आप फाइनेंशियल रिपोर्ट्स को एनालाइज कर कर ही इनके बारे में कुछ ना कुछ इनको इम्प्रूव करने के लिए अपनी रिकमेंडेशंस दे सकते हैं। और इनको क्यों दिया जाता है? जिसके थ्रू कि हमारे जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हो चाहे ऑर्गेनाइजेशन के बाहर हो, वो ईजिली उस इंफॉर्मेशन को समझ सके और वो हमसे ईजिली कम्युनिकेट कर सकें। तो फाइनेंशियल एनालाइज भी इन्हें करना होता है, जो कि एक बहुत बड़ा टास्क होता है फाइनेंशियल मैनेजर्स का।
नेक्स्ट है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। अब हमारा जो फाइनेंस मैनेजर है, अब उसको इस तरह प्लानिंग करनी है, अगर उससे हो सकता है मार्केट शेयर बढ़ाने की बात करते हैं हम कि मार्केट शेयर हमें क्या करना है, इंक्रीज करना है। अब मार्केट शेयर को किस तरह इंक्रीज करेगा with the help of fund. अब वो देखेगा कि सबसे पहले मैं अपनी, अगर मैं कहीं मार्केटिंग में कह सकते हैं मार्केटिंग करता हूँ, तो मार्केटिंग के लिए किस सोर्स का यूज़ करूँ और उसको कितना फंड एलोकेट करूँ। उसके बाद अगर बात कर रहे हैं कि वो अपने प्रीवियस ट्रेंड को देखेगा कि मैंने किन किन वर्क में इन्वेस्टमेंट करी थी पहले और किससे मुझे ओवरऑल बेस्ट बेनिफिट मिला है, बेस्ट प्रॉफिट मिला है, तो वहाँ से उनको एनालाइज कर कर वो देखता है कि हाँ ये तरीका है जिसके थ्रू कि अपने मार्केट शेयर को मैंने एकदम इससे प्रीवियस ईयर में यूज़ किया था और ट्रेमेंडस इफेक्ट इसका रिजल्ट मेरे को देखने को मिला था। तो यहाँ पर financial manager must be involve in strategic and decision making related to organisations overall directions and objectives. और स्ट्रेटजीज बनाई क्यों जाती है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का जो एक फाइनल गोल होता है, फाइनल डिसीजन होता है, फाइनल कह सकते हैं ऑब्जेक्टिव और डायरेक्शन होता है, उसको अचीव करने के लिए इन सभी को किया जाता है। ये सारी कैसी स्ट्रेटजीज होती हैं, हमारी फाइनेंशियल स्ट्रेटजीज होती हैं कि अगर उसके पास सौ रुपये हैं तो उन सौ रुपये का किस तरह यूज़ कर सके जिसके थ्रू कि अपने मार्केट शेयर को इंक्रीज कर सके, उनको लॉन्ग टर्म में यूज़ करे या शॉर्ट टर्म में यूज़ करे, कहाँ इन्वेस्टमेंट करे, ये सारे काम किसके होते हैं, फाइनेंशियल मैनेजर के। नेक्स्ट आपका रिस्क मैनेजमेंट, क्योंकि जब आप बिजनेस कर रहे हो तो कहीं ना कहीं रिस्क आपके ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा ही होता है। रिस्क किसी भी तरीके का हो सकता है, हो सकता है आपका ऑपरेशंस का रिस्क है, आपके इन्वेस्टमेंट का रिस्क है या आपकी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स का रिस्क है। कुछ ऐसे रिस्क होते हैं जिनको कि आप कंट्रोल कर सकते हैं, लाइक कि आपको अगर आपका सप्लायर रॉ मटेरियल प्रोवाइड नहीं कर रहा तो आप वहाँ पर उसको दूसरा सप्लायर सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर वहीं पर गवर्नमेंट ने रैंडम अपनी इन्फ्लेशन रेट्स को चेंज कर दिया, अपने इंटरेस्ट रेट को चेंज कर दिया, कोई नई पॉलिसी बना दी जिसने डायरेक्टली आपके बिजनेस के ऊपर इफेक्ट करा है, तो वहाँ पर आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते। बट वहाँ पर आप स्ट्रेटजीज बना सकते हैं जिसके थ्रू कि उसके इफेक्ट को कम कर सको, मिनिमाइज कर सको। तो ये देखना होता है हमारे फाइनेंशियल मैनेजर को कि फ्यूचर में या कह सकते हैं कौन कौन से रिस्क एसोसिएटेड है उसके फर्म्स के रिगार्डिंग। हो सकता है रिस्क किसी भी फैक्टर में हो सकता है, ऑपरेशन का, इन्वेस्टमेंट का, फाइनेंशियल का, कैपिटल का, प्रोडक्शन का, मतलब किसी भी तरीके का रिस्क हो सकता है। उसे देखना होता है कि अब कौन कौन से रिस्क फ्यूचर में आ सकते हैं, तो पहले उन्हें आइडेंटिफाई करो, फिर उन्हें एनालाइज करो और फिर ऐसी स्ट्रेटजीज को बनाओ जिसके थ्रू कि उनके इफेक्ट को मिनिमाइज किया जा सके, उनको ख़त्म किया जा सके। ये काफ़ी बड़ा वर्क होता है क्योंकि इसके अंदर आपको देखो पहले उनको आइडेंटिफाई करना है, फिर उनको एक्सेस करना है, फिर नई पॉलिसीज़ बनानी है, नए स्टेप्स लेने हैं, स्ट्रेटजीज बनानी है जिसके थ्रू कि आप उस रिस्क को ख़त्म कर रहे हैं। अगर आपने अच्छी स्ट्रेटजीज बनाई तब तो आप रिस्क को मैनेज कर लोगे, बट अगर आपने हल्की सी भी मिस्टेक कर दी तो हो सकता है जो आपका रिस्क है वो और बढ़ जाए, आपका लॉस और इंक्रीज हो जाए। तो काफ़ी चैलेंजिंग वर्क होता है फाइनेंशियल मैनेजर्स के लिए।
नेक्स्ट है रिसोर्स एलोकेशन। अब रिसोर्स क्या है, देखो कोई भी फाइनेंस मैनेजर है उसके पास रिसोर्सेज तो लिमिटेड अवेलेबल होते हैं। उसके पास मैंने जैसे आपको बताया है कि हंड्रेड रुपीज़ अवेलेबल है। अब उसके बाद डिपार्टमेंट तो बहुत सारे फर्म के अंदर हो सकता है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग है, सेल्स डिपार्टमेंट अलग है, रिसर्च डिपार्टमेंट अलग है, इसी तरह बहुत सारे डिपार्टमेंट उसके पास होते हैं। अब इन सभी डिपार्टमेंट्स की रिक्वायरमेंट को किस तरह पूरा करें with the use of limited resources, तो ये उस फाइनेंस मैनेजर को देखना उनकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से, उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और उनकी कह सकते हैं हाईएस्ट रिटर्न के हिसाब से किससे कितनी रिटर्न मिलेगी, उसकी क्या वैल्यू है फर्म के अंदर, उसके हिसाब से अपने टोटल फाइनेंशियल रिसोर्सेज को प्रायोरिटी के हिसाब से उनको डिवाइड करना होता है, एलोकेट करना होता है, जिसके थ्रू कि हर किसी की रिक्वायरमेंट पूरी हो सके और फर्म भी अपने प्रॉफिट को ईजिली अचीव कर सके, अपने गोल्स को अचीव कर सके। तो ये आपके चैलेंजेस थे जो कि फाइनेंशियल मैनेजर्स के सामने आते हैं और इन सभी को टैकल करना होता है हमारे फाइनेंशियल मैनेजर्स को, या कह सकते हैं ये प्रॉब्लम्स आती हैं, फेस करनी पड़ती है हमारे फाइनेंशियल मैनेजर्स को। अगर आपको किसी पॉइंट में डाउट है, इशू है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं। और अब आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ऐसे और टॉपिक्स के साथ, ऐसे और अपडेट्स के साथ। तो stay tune, stay connected with ScoreMax.